करेंगे next work, next work है हमारा my alphabet hun, तो उसमें आप क्या करते हैं, आप new new alphabet read करते हैं, और written में भी करते हैं, है ना, तो आज आपकी मैम, क्या work लेके आई है आपके लिए alphabet का, आज आपकी vision चल दे बच्छे, circle the correct letter, जो ये picture draw की हुई है, जैसे आपने हिंदी में भी किया था, ऐसे ही आपको जो picture draw की हुई है, जो आपकी सामने, जितने भी letters लिखे हुए है, first letter, तो उनको आपको right वाला जो letter है, उसको circle करना है, पहले मैं आपको board पर समझाऊंगी, उसके बार हम not book में work करेंगे, लिखा क्या है मैंने, circle करना है आपको the correct letter, जो इन में से letter right है, है न, उसको आप circle करेंगे, ये क्या draw किया हुआ है, ये है hut, क्या है, hut, I for ice cream, H for hut, R for rose, R for rabbit, है न, तो ये wrong है, ये wrong है, next क्या है, hammer, तो hammer से हम क्या करते हैं, मैंने आपको बताया था न, कि आप hammer से क्या करते हैं, मैंने आपको क्या बताया था, hammer से हम needle को wall के उपर, जो भी आपको cheese wall पर hang करनी है, उसको आप hammer की help से needle को उस पर लगाते हैं, है न, तो hammer, V for van, I for ice cream, H for hammer, next क्या है, P, P मतलब मतर, आप खाते हैं मतर पनी, P, P for barret, P for peak, P for papaya, P for pick up, I for, I for ice cream, है न, ये भी wrong, R for rose भी wrong, तो ऐसे ही अब हम करेंगे, notebook में work, आजा आपकी ma'am sim, वैसे ही work लेके आई हैं, जैसे आपने हिंदी में किया था, इसमें आपको correct letter आपको, इसमें find करने हैं, next, ऐसे ही आपको जो picture same sim alphabet की है, जैसे आपने swirl में भी same sim swirl थे, आपने matching किये थे, ऐसे ही आपको, जो same letter के same picture है, उसको आपको matching करना है, पहले में आपको ये correct letter का circle करवाओंगी, आप heading डालेंगे, date डालेंगे, सुन्दर सी draw करेंगे, pictures को, H for hut, H for hammer, P for pig, ये कौन से picture है, P for pier, P for papaya, J for joker, J for joes, X for X-ray, X for xylophone, and now, मज़ा आया न, मेरे प्यारे प्यारे बच्चो को, draw करने में और matching करने में बहुत अच्छा लगता है, तो बच्चो, आज आप अच्छे से अपना oral का test भी देंगे, और साथ में अपना सुन्दा सुन्दा सा work भी करेंगे, तो ओके बच्चो, आपको oral test के लिए all the best, तो मिलेंगे हम live class में और सुन्दा सुन्दा सा work करना, ओके बाई बाई